नमस्कार दोस्तों, मैं ALP भरत स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel Rising Bharat Rail में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पर कि जो असिस्टेंट लोको पायलट होता है Railway में उसका क्या काम होता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को पता होगा कि साथ में लोको पायलट जो होता है वो ट्रेन को चलाता है, उसको ऑपरेट करता है, उसकी ब्रेकिंग करता है, सारा कंट्रोल यहाँ पर होता है लोको पायलट के हाथ में। लेकिन असिस्टेंट लोको पायलट उसके साथ होता है ट्रेन में, तो उसका क्या काम होता है? तो यहाँ पर सोचने वाली बात है दोस्तों कि दो लोगों को यहाँ पर लोको में या इंजन में बिठाया गया है तो दोनों का कुछ ना कुछ काम तो होता ही है। लेकिन यहाँ पर जो मेजर काम आपको दिखता है, जो ट्रेन चलाने का, जो मालगाड़ी होती है, जो पैसेंजर गाड़ियाँ होती हैं उनको खींचने का, तो लोको जो होता है उससे गाड़ी को खींचा जाता है और उसको ऑपरेट करने वाला सारा काम जो होता है, स्पीड बढ़ाना, ब्रेकिंग करना, ये सारा काम लोको पायलट करता है। लेकिन साथ में जो असिस्टेंट लोको पायलट होता है उसका क्या काम होता है, डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। इससे पहले पहली बार अगर इस चैनल पर आए हैं दोस्तों तो आप लोग इसको सब्सक्राइब जरूर कर ले। इसी तरह की यूजफुल वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूँ अपना टाइम निकाल कर, तो आप लोग एक सब्सक्राइब तो कर सकते हैं, इसमें आपका कुछ भी यहाँ पर पैसा या कुछ भी नहीं लगता है। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है दोस्तों तो लाइक ज़रूर करें। अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं कि जो ALP होता है उसका नाम असिस्टेंट लोको पायलट, यानी असिस्ट यहाँ पर उसका नाम में जुड़ा हुआ है, तो असिस्ट मतलब होता है सहायता। यहाँ पर लोको पायलट की सहायता करना यहाँ पर मेनली काम होता है यहाँ पर असिस्टेंट लोको पायलट का। लेकिन यहाँ पर उसकी नॉर्मल जो रूटीन वर्क होता है, अगर कोई एबनॉर्मेलिटी होती है तब तो आपको काम करना है अकॉर्डिंग टू लोको पायलट, जैसा वो आपको ऑर्डर करते हैं। उसके अलावा आपको नॉर्मल अपने रूटीन में जो काम करने होते हैं, जैसे आपको जिस भी गाड़ी के लिए बुक किया जाता है आपको बता दिया जाता है लॉबी से कि वो कहाँ पर आई है, आपको जाकर उसका लोको का मेनली चार्ज लेना पड़ता है, बाकी गाड़ी से आपको कोई ज़्यादा मतलब नहीं रहता है। तो आपको लोको का चार्ज लेके उसमें चारों तरफ आपको देखना होता है सबसे पहले कि कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है, उसके व्हील्स वगैरह, उसके ब्रेक्स वगैरह, उसमें जो बॉडी है, बोगी है, उसमें जितनी भी चीज़ें हैं उसमें कोई क्रैक तो नहीं है, कोई नट बोल्ट मिसिंग तो नहीं है, कोई टूटा फूटा पार्ट तो नहीं है। तो ये चारों तरफ आपको देखना पड़ता है दोस्तों। इसके साथ आपको आपने देखा होगा अक्सर प्लेटफॉर्म पे जब कोई गाड़ी आके रुकती है, दूसरा लोको पायलट या असिस्टेंट लोको पायलट उसका चार्ज लेते हैं, तो वहाँ पे लाइट्स भी वो चेक करते हैं, हेडलाइट्स वगैरह, मार्कर लाइट वगैरह, ये सारी चीज़ें चेक की जाती है। तो ये असिस्टेंट लोको पायलट का ही काम होता है दोस्तों, वो ये सब चीज़ें करता है। लोको पायलट डायरेक्टली आकर आपके अपनी सीट पर जाके लोको का चार्ज लेते हैं और अंदर से वो देखते हैं। तो इसके बाद जब चारों तरफ से चेक कर लेता है असिस्टेंट लोको पायलट, तो उसके बाद अंदर जाके वो लोको को अंदर से भी देखता है। आपको लगता है कि सिर्फ दो कुर्सियां वहाँ पे रखी है, उसके अंदर कुछ नहीं होता, जिन्होंने लोको नहीं देखा होगा। लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि अंदर भी बहुत सारी ऑक्सिलरी, बहुत सारी मशीनें लगी होती है जो लोगों को चलाने में मदद करती है। तो अंदर से वो सारी चीज़ें चेक करनी पड़ती है कि किसी में कोई आग धुआं तो नहीं है या फिर कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है। तो सारी चीज़ें चेक करनी पड़ती है। और उसमें जो सेफ्टी आइटम्स होते हैं काफ़ी सारे, वो भी चेक करने पड़ते हैं कि वो प्रॉपर है, किसी की डेट एक्सपायर तो नहीं हुई है, फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह होते हैं उनकी। तो ये सारी चीज़ें आपको चेक करनी पड़ती है दोस्तों। और जब आप सारी चीज़ें चेक कर लेते हैं तो आके अपने लोको पायलट को बताते हैं कि सर सब कुछ ठीक है, या आपको कोई एबनॉर्मेलिटी लगती है तो उनको बता देते हैं, फिर वो उसके अकॉर्डिंग जो भी एक्शन लेना होता है वो लेते हैं। तो ये होता है हमारा लोको लेते ही, चार्ज लेते ही आपका काम है, इतना आपको हर बार जब भी चार्ज लेंगे तब करना ही है। इसके बाद दोस्तों लोको पायलट स्टेशन मास्टर को रेडी बोलता है और स्टेशन मास्टर यहाँ पर सिग्नल देता है और सिग्नल मिलने पर यहाँ पर ALP गार्ड के साथ ऑल राइट मिलाता है, दिन में हरी झंडी के साथ, रात में टॉर्च के साथ, और जैसे ही ऑल राइट देता है गार्ड उसके बाद लोको पायलट गाड़ी को रवाना करता है। और दोस्तों जो ऑल राइट होता है स्टेशन मास्टर के साथ आप हर स्टेशन पे जब गाड़ी पास होती है तो आपको मिलाना पड़ता है, और यहाँ पर कोई गाड़ी विपरीत दिशा से पास होती है तो उस गाड़ी के असिस्टेंट या लोको पायलट के साथ भी आपको हरी झंडी के साथ ऑल राइट मिलाना पड़ता है। इसके अलावा जब भी गाड़ी कहीं रुकती है और उसके बाद दोबारा चलती है तो दोस्तों वहाँ पर भी आपको ऑल राइट गार्ड के साथ मिलाना पड़ता है, उसी के बाद गाड़ी को रवाना किया जाता है। तो ऑल राइट मिलाने में यहाँ पर ALP की महत्वपूर्ण भूमिका होती है दोस्तों। उसके बाद आपको ड्राइवर की डायरी होती है, उसमें आपको भरना होता है सब कुछ डिटेल्स, गाड़ी का नाम, लोको का नंबर और सारी चीज़ें जो होती है, ड्राइवर का नाम, गार्ड का नाम, जो भी है सारी चीज़ें आपको उसमें फिलअप करनी होती है। और स्टेशन के सारे कोड आपको याद होने चाहिए जिस रूट पे आप जाने वाले हैं, और हर एक स्टेशन पे आप जब पास होते हैं तो डिपार्चर का आपको टाइम लिखना होता है। तो ये भी एक काम होता है। इसके अलावा एक लॉग बुक होती है जिसमें जो भी प्रॉब्लम लोगों में है, पिछले ड्राइवर पिछले जितने भी दिनों से वो चल रही है, तो हर एक ड्राइवर और असिस्टेंट उसमें अपनी जो भी रिमार्क्स देते हैं, कोई भी प्रॉब्लम उनको लगी है, कोई भी एबनॉर्मेलिटी या कोई भी ट्रबल उसमें आई है, तो उसके बारे में सारी डिटेल होती है। तो जब आप चार्ज लेते हैं तो उसको पढ़ते हैं, पिछली तीन चार बुकिंग्स आपको देखनी पड़ती है कि कोई इसमें ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जिसकी वजह से आगे जाके उनको ट्रिप में दिक्कत आए, तो वो भी आपको लॉग बुक देखनी होती है पूरी पढ़ के, और उसके बाद फिलअप भी करनी होती है। और जो भी एबनॉर्मेलिटी का आप अगर कोई फेस करते हैं तो आप उसको उसमें रिमार्क करके डालना पड़ता है आपको, और अगर कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है तो आप नॉर्मल वर्किंग उसका लिख सकते हैं। तो ये दोस्तों ऐसे काम है जो आपके असिस्टेंट लोको पायलट ही करता है। लोको पायलट सिर्फ ट्रेन के ऑपरेशन पे ध्यान होता है, उसको बिल्कुल भी डाइवर्जन डिस्ट्रैक्शन नहीं चाहिए, तो वो अपना सिग्नल देखते हैं और गाड़ी को पूरी तरह से ऑपरेट करते हैं। इसके अलावा असिस्टेंट का भी काम है दोस्तों सिग्नल को देखना और कॉल आउट करना। सिग्नल को कॉल आउट करता है, वो बताता है, और दोनों लोको पायलट भी साथ में कॉल आउट करता है। कॉल आउट करने का मतलब है जो भी सिग्नल आगे दिखता है, जैसे ग्रीन है, येलो है, डबल येलो, जो भी सिग्नल है उसको कॉल आउट करना होता है। तो वो भी दोनों मिलकर करते हैं ताकि दोनों अटेंटिव रहे, अगर एक को ना दिखे सिग्नल तो दूसरे को दिखे और गाड़ी अकॉर्डिंगली ऑपरेट कर सकें। तो ये भी एक काम होता है दोस्तों असिस्टेंट लोको पायलट का। और इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट काम जो होता है दोस्तों, अगर कोई भी ऐसी इमरजेंसी नज़र आती है, ट्रैक पे कोई इंसान नज़र आता है, कोई कैटल्स नज़र आते हैं, या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे हमारे लोकों में प्रॉब्लम आ सकती है, तो उस केस में यहाँ पर असिस्टेंट के पास एक वाल्व होता है, उसको ऑपरेट करना होता है जिससे गाड़ी को रोक सकता है। तो ये एक ही चीज़ असिस्टेंट के हाथ में होती है जिससे वो गाड़ी को रोक सकता है, कंट्रोल कर सकता है। तो दोस्तों ये काम यहाँ पर असिस्टेंट के होते हैं जो असिस्टेंट को करना होता है अपनी ड्यूटी के दौरान, पूरा अटेंटिव रहना पड़ता है। और बीच-बीच में यहाँ पर असिस्टेंट को जाकर लोगों को अंदर से चेक करना पड़ता है, गाड़ी कहीं रुकती है तो भी यहाँ पर नीचे उतरकर गाड़ी को चेक करना पड़ता है। आपने देखा होगा अक्सर जहाँ भी गाड़ी रुकती है तो असिस्टेंट नीचे उतर के गाड़ी को चेक करता है चारों तरफ। तो ये बार बार करना होता है, जब भी मौका मिलता है अंदर से भी गाड़ी को चेक करना पड़ता है। तो बराबर जो मॉनिटरिंग है अंदर से लोगों की, वो सारी असिस्टेंट लोको पायलट ही करता है, क्योंकि लोको पायलट का काम सिर्फ सीट पर बैठ के गाड़ी को ऑपरेट करना है, कुछ भी उसमें कब उसको सिग्नल मिलता है, कब क्या करना है, चलाना है, रोकना है, तो उसका मेनली वो काम होता है और वो वहीं पे बैठ के सारा काम करता है, क्योंकि उनकी पोजीशन ऐसी है कि वो सीट को नहीं छोड़ सकते किसी भी हाल में। इसलिए जो सीट से उठ के लोगों के अंदर का और बाहर का जो काम होता है वो असिस्टेंट को ही करना होता है और असिस्टेंट को ही देखना होता है, यही इसकी ड्यूटी है। और जहाँ पर हमें अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचते हैं वहाँ पर फिर दूसरे क्रू को हमने चार्ज दे देना होता है। जो भी दिक्कतें होती है लोगों में या कोई भी एबनॉर्मेलिटी है तो वो उनको बतानी पड़ती है और उसके बाद हमें जाकर अपनी ड्यूटी ऑफ करनी पड़ती है। तो ये जो काम है आप लोगों को as a assistant loco pilot करना होता है, तो बहुत सारा काम होता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि जो लोको पायलट है वही सारा काम करता है, वो मेनली ट्रेन को ऑपरेट करने का काम करता है, बाकी चेकिंग वगैरह का और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसमें हमारा काम काफ़ी सारा होता है। तो as a assistant loco pilot आपको ये ड्यूटी बहुत अलर्टनेस के साथ करनी पड़ती है दोस्तों। तो अगर आप असिस्टेंट लोको पायलट बनना चाहते हैं Indian Railway में तो आप लोगों को ये ध्यान रखना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें काफ़ी अलर्ट रहने वाली जॉब है, चाहे दिन हो रात हो, सर्दी गर्मी बरसात, कभी भी आपको ये सारे काम करने ही पड़ते हैं हर हाल में। दोस्तों रेडी रहें, अगर आप लोको पायलट या असिस्टेंट लोको पायलट बनेंगे उसके बाद ही लोको पायलट बनेंगे तो इस तरह की ड्यूटी आपको परफॉर्म करनी पड़ेगी। जिन लोगों का ये डाउट था उन लोगों के लिए वीडियो बनाया था, आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों आप लोगों की कोई भी क्वेरी होगी तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं फॉलो करके। तो मेरे इंस्टाग्राम जो आईडी है दोस्तों Rising Bharat Rail है, तो उसको आप जाकर फॉलो ज़रूर करें ताकि मुझे पता चले आप लोगों को कोई भी क्वेरी है तो आप वहाँ मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी यहाँ पर कमेंट करके मुझे बताएँ दोस्तों, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो वो लेकर आऊँ और आपकी जो भी क्वेरी है, आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको मिल सके। तो दोस्तों thank you for watching the video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।